आज की वीडियो में मैं आपको सोलन जिला के इतिहास एवं उससे जुड़े कुछ महत्वपूर्ण तथ्य बताऊंगा जो हो सकता है आपके आगामी परीक्षाओं में मददगार साबित हो। तो शुरुआत करते हैं सोलन जिला के इतिहास से। सोलन जिला छोटी छोटी रियासतों से मिलकर बना था। उसमें बाघल, बघाट, कुनिहार, कुटहर, मांगल, बेजा, महलोग, नालागढ़ तथा कुछ हिस्से क्योंथल एवं कोठी के सम्मिलित थे। अब बात करते हैं इनकी डिटेल में। बघाट जो कि कसौली एवं सोलन सिटी का पार्ट था, जिसके फाउंडर बसंत पाल हैं और जो दक्षिण भारत से आए थे, और बघाट नाम रखा था इंद्रपाल ने। और पहली रियासत जो बिलासपुर से आज़ाद हुई थी 1790 ईस्वी में, वो थी बघाट, और उस समय बघाट के राजा थे महेंद्र सिंह। अब बात करते हैं विजय सिंह की। उनकी मृत्यु के बाद डॉक्ट्राइन ऑफ लेप्स के चलते यह रियासत ब्रिटिश सरकार के अंतर्गत आ गई थी। डॉक्ट्राइन ऑफ लेप्स जो कि डलहौजी ने शुरू की थी। राजा दलीप सिंह भोज से सोलन राजधानी स्थानांतरित की। दुर्गा सिंह बघाट के अंतिम राजा थे और दुर्गा सिंह ने हिमाचल प्रदेश के नामकरण की अध्यक्षता की थी, जो कि सोलन दरबार में रखा गया था 26 जनवरी 1948 को। अब बात करते हैं भागल की, जिसे अर्की के नाम से भी जाना जाता है। भागल रियासत के फाउंडर अजय देव हैं, जो कि गंभीर नदी के किनारे थी। उस समय इसकी बहुत सी कैपिटल हुई, राजधानियाँ हुई, जैसे सेरी, दुंधन, डुगली और दारला, ये सब। राजा सवाचंद ने अर्गी अर्की को बागल की राजधानी बनाया। सोलह सौ तैंतालीस ईस्वी में अर्की का निर्माण राजा राणा सवाचंद ने किया था। राणा जगत सिंह के शासन के दौरान गोरखों ने अटैक किया था और उन्होंने राजा जगत सिंह ने नालागढ़ किले में सात साल तक शरण ली थी और गोरखों का मुख्यालय अर्की को बनाया गया था। संसार चंद के पुत्र अनिरुद्ध चंद ने शरण ली थी जगत सिंह के टाइम, जब त्रिगर्त पर सिखों ने अटैक किया था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में राणा कृष्ण सिंह ने अंग्रेज़ों का साथ दिया था। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बघाल के किस राजा ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान ब्रिटिशर का साथ दिया, तो वो थे राणा कृष्ण सिंह। और इससे खुश होकर उन्हें 1860 में ब्रिटिशर द्वारा राजा टाइटल दिया गया था। और बागल के अंतिम राजा राजेंद्र सिंह थे। अब बात करते हैं कुनिहार की, जिसकी स्थापना ग्यारह सौ चौवन में अभोज देव ने की थी और कैपिटल हाट कोटी को बनाया था। अभोज देव अखनूर जम्मू से आए थे। जब गोरखों का आक्रमण हुआ था तो उस समय कुनिहार के राजा मगन देव थे और कुनिहार के अंतिम राजा राव हरदेव सिंह थे। अब बात करते हैं कुटिहार रियासत की। कुटिहार रियासत के संस्थापक सूरत चंद हैं, जो कि बिलासपुर का पार्ट था और हिंडूर की जागीर। गोरखा के आक्रमण के समय यह क्योंथल के अंडर थी।
उस समय राजा गोपाल चंद थे जब गोरखों ने अटैक किया था। 1815 में जब गोरखों को यहाँ से निकाला गया अंग्रेज़ों द्वारा, तो ब्रिटिशर ने राणा भूप सिंह को इसकी सनद दी थी। सुबाथू में किला गोरखों ने बनाया था और आर्मी स्टेशन ब्रिटिशर ने बनाया था। अब बात करते हैं महलोग रियासत की। महलोग रियासत के संस्थापक बीरचंद है और उस समय पहली राजधानी उनकी पट्टा थी। उत्तम चंद ने महलोग की रियासत कोट धारसी को बनाया। संसार चंद की मृत्यु के बाद दिलीप सिंह महलोग के राजा बने। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने रघुनाथ चंद को राणा की तथा दुर्गा सिंह को ठाकुर की उपाधि दी। क्वेश्चन पूछा जाएगा कि महलोग के किस राजा को ब्रिटिशर ने राणा की उपाधि दी, तो आंसर होगा रघुनाथ चंद। और किस शासक को ठाकुर की उपाधि दी, वो थे दुर्गा सिंह ब्रिटिशर द्वारा। और ठाकुर नरेंद्र सिंह इस रियासत के अंतिम राजा थे। अब बात करते हैं बेजा की। बेजा रियासत के संस्थापक ढोलचंद है और कहीं-कहीं पर अन्य जनश्रुतियों के अनुसार गर्भचंद इसके संस्थापक माने जाते हैं। मानचंद गोरखा के टाइम यहाँ पर मुखिया थे, राजा नहीं वो मुखिया थे। और जब ब्रिटिशर ने गोरखों को यहाँ से निकाल दिया तो ब्रिटिशर ने मानचंद को ठाकुर की उपाधि दी और यहाँ का शासन मानचंद को दे दिया। लक्ष्मीचंद अंतिम शासक थे बेजा के। अब बात करते हैं मांगल रियासत की। मांगल रियासत के संस्थापक राजपूत अत्री थे और मांगल रियासत का नाम मांगल सिंह पर पड़ा था। 1815 में रंग बहादुर को सनद दी गई ब्रिटिशर द्वारा और शिवमंगल इसके अंतिम शासक थे। अब बात करते हैं महत्वपूर्ण रियासत है जो वो है हंडूर। हंडूर की स्थापना अजय चंद ने की और जब तैमूर लंग ने आक्रमण किया था तो हंडूर के राजा आलमचंद ने उनकी सहायता की थी। बदले में तैमूर ने हंडूर पर आक्रमण नहीं किया था। और विक्रम चंद ने नालागढ़ शहर की स्थापना की। क्वेश्चन पूछा जाएगा कि नालागढ़ शहर की स्थापना किसने की, तो वो की है विक्रम चंद ने। और पूछा जाए नालागढ़ की स्थापना किसने की, तो वो है अजय चंद, क्योंकि हंडूर का पुराना नाम नालागढ़ है। अब बात करते हैं रामचंद ने रामगढ़ किला बनवाया और समर कैपिटल रामशहर को बनवाया था। अजमेर ने अजमेरगढ़ किला बनवाया। रामशरण गोरखों के आक्रमण के टाइम रामगढ़ में छुपे थे। अब बात करते हैं सोलन के गठन की। सोलन का गठन 1 सितंबर 1972 को हुआ। जनसंख्या घनत्व दो सौ अट्ठानवे है। साक्षरता दर यहाँ की 85.02 परसेंट है। शिशु लिंगानुपात आठ सौ अट्ठानवे है। क्षेत्रफल 1936 स्क्वायर वर्ग किलोमीटर है। लिंगानुपात आठ सौ चौरासी है। अब बात करते हैं घाटियों की। सोलन तहसील में स्प्रून घाटी है, नालागढ़ में दून घाटी है, अर्की में कुनिहार घाटी और इस जिले की सबसे उपजाऊ घाटी दून घाटी है और हिमाचल प्रदेश की सबसे उपजाऊ घाटी बलह घाटी है जो कि मंडी में है 800 मीटर की ऊंचाई पर। अन्य तथ्यों की बात करते हैं, जैसे परवाणु में 1975 में औद्योगिक एस्टेट स्थापित किया गया। परवाणु में H P M P C प्रोसेसिंग इकाई है। नालागढ़ में डोलामाइट, कुठार में जिप्सम तथा दालड़ा घाट में लाइमस्टोन मतलब चूना पत्थर के के भंडार हैं। अब बात करते हैं बद्दी हिमाचल प्रदेश का सबसे विकसित औद्योगिक शहर है। सोलन को खुम्ब नगरी अर्थात मशरूम सिटी के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि यहाँ पर मशरूम बहुत ज़्यादा उगाए जाते हैं और राष्ट्रीय मशरूम अनुसंधान संस्थान भी सोलन में है। दालड़ा घाट में अंबुजा सीमेंट फैक्ट्री है। सोलन में अनीस बिल्ला सलमान रशीद का घर है। सोलन के नौणी में वाई एस परमार बागवानी और वानिकी विश्वविद्यालय है, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में की गई थी। कसौली के सनावर में लॉरेंस स्कूल है। कंडाघाट में महिला पॉलिटेक्निक संस्थान है। चायल महाराजा भूपेंद्र की ग्रीष्मकालीन राजधानी थी, जो कि पटियाला के राजा थे। यहाँ विश्व का सबसे ऊंचा क्रिकेट मैदान है चायल में। कसौली में सीआरआई केंद्रीय अनुसंधान संस्थान है, जहाँ पागल कुत्तों के काटने का टीका लगाया जाता है, सॉरी बनवाया जाता है। डगशाई और सुबाथू में सेना छावनी है। सोलन का नाम माता शूलिनी पर रखा गया था और शूलिनी मेला यहाँ हर वर्ष जून महीने में लगता है। अब बात करते हैं यहाँ के वन्य जीव अभ्यारण्य की, जो कि दालड़ा घाट में है, मजाठल में है, चायल में है, शिल्ली में वन्य जीव अभ्यारण्य है और शिल्ली हिमाचल प्रदेश का सबसे छोटा वन्य जीव अभ्यारण्य है और सबसे बड़ा किब्बर जो कि लाहौल स्पीति में है। सोलन की सबसे ऊंची चोटी का नाम माउंट करोल है, जिसकी ऊंचाई 2280 मीटर है और जटोली सबसे ऊंचा मंदिर है सोलन का और हिमाचल का भी सबसे ऊंचा मंदिर जटोली है। तो ये थे सोलन जिला से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई है तो इसे शेयर ज़रूर करें और अगर कुछ गलती हो तो कमेंट में ज़रूर बताएं ताकि मैं इसे सुधार सकूं।